दोस्तों नमस्कार, जय माता दी। हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है, बहुत बहुत अभिनंदन है। और मैं आशा रानी आज शुगर वाले भाई बहनों के लिए बहुत ही जबरदस्त टॉपिक लेकर आई हूँ। शुगर में immunity कम क्यों होती है और बिना दवाइयों के कैसे बढ़ाएं? जी हाँ दोस्तों, अगर हमारे शरीर की immunity कमजोर है तो हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है और हम बहुत जल्दी किसी भी वायरस की चपेट में आ जाते हैं। immunity कमजोर 50 से अधिक आयु वालों की पाई जाती है और वो बहुत जल्दी किसी भी बीमारी की चपेट में आ जाते हैं। आज मैं यह बताऊंगी कि immunity कमजोर क्यों होती है और बिना दवाइयों के इसे कैसे बढ़ाएं। immunity कमजोर होने के कई कारण होते हैं। सबसे पहले तो बढ़ती उम्र में भी immunity कम हो जाती है। दूसरा मुख्य कारण है कि हमारी सोच नकारात्मक है। तीसरा कारण, हम बहुत ज्यादा चिंता करने लगते हैं। यह कारण ज्यादातर शुगर व बीपी वालों में पाया जाता है। एक और कारण होता है कि जंक फूड बिल्कुल ना लें, क्योंकि यह अधपचे रह जाते हैं, यह शरीर में अच्छे से नहीं पचते। अब बात करती हूँ शुगर वाले बिना दवाइयों की immunity कैसे बढ़ाएं जिससे उनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगी। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको यह बताना चाहूंगी कि दवाइयों का कम से कम सेवन करें। दूसरी बात, वसंत ऋतु का मौसम है, इसे वसंत राज भी कहते हैं। इस मौसम में आप अपनी immunity को आसानी से बढ़ा सकते हैं। सबसे पहले जिन भाई बहनों ने सर्दी के कारण सैर पर जाना छोड़ दिया था, वह इस मौसम में अपनी सैर फिर से शुरू कर दें। इस मौसम में सैर करने से कई गुना फायदा मिलता है। कुदरत ने हमें बहुत सी ऐसी चीजें दी हैं जिससे हम immunity बढ़ा सकते हैं। उन्हीं में से एक है गिलोय और दूसरी तुलसी। आप पर व्यक्ति 3 इंच गिलोय ले और 5 पत्ते तुलसी के लिए। इन्हें एक गिलास पानी में अच्छे से पकाएं जब तक पानी आधा न हो जाए। आप उस पानी का सैर पर जाने से पहले सेवन करें। मैंने आपको पर व्यक्ति के लिए बताया, अगर आप ज़्यादा लोगों के लिए बनाना चाहते हैं तो इसी हिसाब से मात्रा बढ़ा लें। आप इस उपाय को दिन में 2 टाइम भी कर सकते हैं। और साथ में ये देखिए नीम के पत्ते, ये देखिए नीम के पत्ते भी चबाने हैं। और यह देखिए नीम के 5 पत्ते लेने और दिन में इनको चबाना है। यह नीम की पत्ती आप दिन में किसी भी समय चबा सकते हैं। immunity बढ़ाने का सबसे जबरदस्त उपाय, या तो आप 1 इंच अदरक को, ये देखिए 1 इंच अदरक, इसको पानी में उबाल कर पिए।
इससे आपकी immunity बहुत तेजी से बढ़ेगी। या फिर सूखा अदरक, जिसे सौंठ भी कहते हैं। ये देखिए सूखा अदरक, ये जो सौंठ हमने पीस कर रखी हुई है। आप दिन में जब भी पानी पिए, ये देखिए सौंठ की एक चुटकी गिलास में डालकर यह पानी पिए और अपनी सोच को सकारात्मक बनाएं और चिंता बिल्कुल न करें। आप जिस भी धर्म से हैं और जिसे मानते हैं उसका सिमरण जरूर करें। ऐसा करने से आपके अंदर सकारात्मक शक्ति का संचार होगा और जो उपाय मैंने आपको बताए उन्हें जरूर करें। इनसे आपकी immunity बढ़ेगी और आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ेगी। दोस्तों, स्वस्थ रहो, खुश रहो। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर जरूर करें ताकि किसी और का भी भला हो सके। अपना भला तो सभी सोचते हैं, दूसरों का भला कोई विरला ही सोचता है। और धन्यवाद दोस्तों, जय माता दी।